तो आज हम बात करेंगे site framework in jango jango में site framework क्या होते है और हम उनको कैसे use कर सकते है तो guys माल लीजे की एक news agency है और वो news article अपने database में store करती है News article Suppose کہ उस company के दो domain है Domain 1 and Domain 2 और माल लो की ये Domain 1 site और Domain 2 site दोनों ही article को publish करते है article को publish करते है अब अगर मेरे पास कोई एक ऐसा article है जो ये दोनों ही site पर publish होना है तो क्या मैं ये करूँ कि database में same article दो बार save कराऊं same article A मैं दो बार save कराऊं database में for different different domain for D1 domain and for D2 domain तो क्या ये सही तरीका है? नहीं that is the wrong way क्योंकि इससे क्या होगा database में redundancy बढ़ेगी और fall to a database में जाएगा तो इससे better है कि हम site framework का use करें और अगर D1 domain को उस article का need है तो वो D1 के हिसाब से fetch हो जाए और अगर D2 को किसी article का need है तो D2 के साफ से fetch हो जाए इसको हम कैसे करेंगे? इसके लिए मैं आगे अगर बताने जा रहा हूँ बट फिलहाल site framework का use यह ही है कि different different domain को हम manage कर सके एक ही जैंगो प्रोजेक्ट पे ठीक है इसको समझने के लिए कि कैसे किया जाता है देखते हैं उसके बाद मैं आपको code भी दिखाऊँगा कि हम कैसे इसको manage कर सकते हैं suppose कि हमारे पास एक d1 आर्टिकल है और एक d2 आर्टिकल है एक d1 डोमेन है एक d2 डोमेन है और एक a1 आर्टिकल है तो इसको code लेवल पर समझते हैं कि हम इस site framework का use कैसे कर सकते हैं पर उससे पहले जो जैंगो functionality provide करता है वो मैं आपके सामने बताने जाता हूं यह जैंगो है जैंगो एक जैंगो कि डॉट कॉंट्रिव कि डॉट साइट्स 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 यह एक प्री विल्ट इन विल्ट कह सकते हैं एक एप है जैंगो के अंदर अगर हम इसको installed app में यूज करेंगे installed जो लोग जैंगो अभी अभी स्टार्ट किया है उनके लिए मैं बता दूँ कि installed app एक लिस्ट है settings.5 में जब आप जैंगो को setup करते हैं तो वहां पर आपको अपनी बनाई हुई custom app या जो जैंगो प्रोवाइट कराता है जो नीडिड है आपके प्रोजेक्ट के लिए वह आप वहां पर mention करते हैं तो for sites framework आप जैंगो.contract.sites को वहां mention करते हैं installed app में राइट जब आप इसको installed app में mention करते हैं उसके बाद ही settings.py में settings.py में ये फाइल है जैसा कि मैंने बताया जब आप setup करेंगे जैंगो का तो वहां पर आपको ये मिलेगी वहां पर आप site-id एक variable को define करते हैं जो की आपका default जो site है वो show करेगा जिसका id 1 है जब आप इसको define कर देंगे अपने settings.py में तो जब आप अपने project को migrate करेंगे तो क्या होगा कि after migrating क्या होगा कि एक जैंगो एक table बनाएगा जो site जैंगो site करके नाम की होगी उसमें बहुत सारी entry होगी जिसमें होगा domain होगा name होगा id होगा ठीक है बाइडिफॉल्ट जैंगो example.com domain नाम का site बनाता है that is by default आप इसको custom भी बना सकते हैं अपना जिस नाम से भी बनाना चाहें ठीक है इसके बाद आते हैं कि हम इसको कैसे यूज कर सकते हैं अभी के लिए मैं code लेवल पर भी जाएंगे बट अभी के लिए एक get current site एक function है जो जैंगो provide कर आता है get current site जिसका सीधा सीधा आप समझी सकते हैं इस function से कि यह क्या करता होगा बट फिर भी मैं बता देता हूं कि यह जो site जिस site पर आप जैसे की मालो कि अगर मैं sttp site1 जो भी आपकी site हो .com पर हूं तो यह बता देगा कि आप इस domain से request कर रहे हैं अभी that is the current site method ओके अब हम code level पर आते हैं तो मैंने किये by default मेरा यह test domain है यह एक project है जो लोग अभी अभी जैंगो को पढ़ रहे हैं जैंगो setup के उनके लिए मैं बता दूंग यह settings.py होती है ठीक है इसमें installed app में मैंने यह देखिए जैंगो.contrib.sites करके installed app में रखा हुआ है ठीक है अब हम चलते हैं और site id भी दिखा देता हूं मैं site id is equal to one ठीक है बट फिर भी में एक बार command चला कि आपको दिखा देता हूं python manage make migrations यह बूलेगा no changes detected क्योंकि मैं मैं already migrate कर चुका हूं बट मैं already migrate कर चुका हूं मैं इसको दुबारा नहीं करना चाहता है बट आप समझ लीजिए जब site id is equal to one होगा तो यह already migrate कर लेगा अब suppose कि हमारे पास एक function है ठीक है यह first यह मेरी एक first app है इसके अंदर views.py होता है जो कि जिसम जहां पर सारा logic लिखा जाता है यह url होता जो reroute करने के लिए use होता है तो मैंने main app से जो मेरी main test domain project है मैंने यहां पर first करके लिखा हुआ है तो यह वाली जब मैं यहां first लगाऊंगा तो first.urls का मतलब है इस वाली app जो first है इसकी url पर जाएगा और इसकी url पर यहां पर जब जाएगा तो यह अगर कुछ नहीं लिखा हुआ है तो यह first function पर जाएगा जो dot views का जो views dot py का function है first और यह है first function यह readouting है jango की मैं आपको चला के दिखा देता हूँ इसको python manager python server और जब मेरा server चल गया है अब मैं इसको चला के दिखा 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 ओके तो अब यह देखिए guys यह dev.test.in जो मेरा virtual domain है right यह basically local host domain है वाट इसका name changes है for the you know illustrating purpose तो अब जब मैं यहां पर dev.test.in पर चला रहा हूँ तो यह dev.test.in देता है क्यों मैंने आपको पहले बताया था जैसे get current site जो function है हमारा वो यह बताता है कि current कौन सी site है आपकी तो अगर current जो site है जो current site है यह dev.test.in उसका value उसका value settings.site.id के बराबर है right तो यहां पर dev.test.in आएगा otherwise dev.test.in आएगा current response में ठीक है तो यहां पर एक ही यार करनी पड़ेगी dot id अब इसको जलाते है ठीक है यह actual में dev.test.in आ रहा है आना चाहिए था बट पहले मैंने dot id miss कर दिया यह क्या करता है यह site object को that is get current site occurs यह site object को लेकर आता है जो current site object है और उसका id अगर मेरी settings.site id जो मैंने default id settings में define की हुई है जो settings.py है मेरी जो मैंने default id settings.py में define की हुई है अगर उसके बराबर है तो यह लेके जाता है माल मालो कि अगर इसी page को मैं अपने देवबन.test.in से करता हूँ ठीक है तब भी यह यही लेके आएगा क्यों क्योंकि अभी भी जो current site है उसका जो id है वो settings.site id के बराबर है ठीक है ठीक है ओके तो अब हम अब हम बात करेंगे कि मालो कि कहीं पर अगर मुझे site निकालनी है current site और मेरे पास request function नहीं है तो jango जो है एक function provide कराता है जिसका जो है get current यह site object का method है इसको हम ऐसे use कर सकते हैं होज आपके पास कोई यह site model है तो site.objects.get current ठीक है हम इसको get current site है वो उसके लिए function की need है और यहां पर हम direct इसको use कर सकते हैं ठीक है हाँ अब वो उस scenario पर आते हैं कि हमारे एक article है और वो अलग-अलग site हो में दो अलग-अलग site हो में publish होता है तो हम उसको कैसे एक ही article अपने database में रखते हुए कैसे अलग-अलग sites के लिए publish कर सकते हैं तो यह जो model है जो Django थोड़ा बहुत जानते हैं वो समझ रहे होंगे कि यह model कैसे बनाते हैं और क्या-क्या-क्या use है इनका और उसके अंदर site के अंदर model sort many-to-many field करके मैंने क्या किया है मैंने इस site model को इस article के साथ attach कर दिया है ठीक है अब यहां से मैं current site निकालूंगा यहां से मैं current site निकालूंगा और उसकी साथ से मैं site को जो article है from.models import article ठीक है और article को मैं fetch कर सकता हूं according to sites कैसे है ऐसे objects.filter site is equal to site id is equal to yes site is equal to get current site request dot id या अगर मैं id से नहीं वैसी यूज़ करना चाहता हूं ठीक है अब मेरा यह वो article है जो इस current site के लिए है यह वो article निकल के आया तो इस तरह हम जो है एक article दो अलग-अलग sites के लिए use कर सकते हैं I hope कि थोड़ा बहुत मैं clear कर पाया हूं for more आप लोग जो है यह इसका documentation है sites के लिए sites framework इसका मैं link description में दे दोंगा इसको study कर सकते हैं उसके बाद एक छोटा सा चीज और छोटा सा topic और है जो मैं cover करने वाला हूं इस वीडियो में वह है कि हम documentation कैसे हम जैंगो documentation कैसे कर सकते हैं ठीक है तो इसके लिए जैंगो ने औरड़ी एक एप जो है बनाई हुई है इनका एक invite है जो कि आप उसको उसको यूज करके आप admin जो है admin documentation यूज कर सकते हैं admin मैं क्यों कर रहा हूं क्योंकि को user जो उस documentation को access कर सकता है वो staff user होना चाहिए ठीक है वो चाहिए आप custom user बना सकते हैं बड़ वो staff user होना चाहिए तो हम कैसे बनाएंगे documentation वो मैं आपको भी दिखा देता हूं ठीक है आप ओके तो जैंगो.contrib.admin.docs करके इनका documentation generator के लिए है ठीक है तो अभी हम इसको django.contrib.admin.docs यह एक एप को हम installed app में लगा देता है admin.docs राइट और अपनी url फाइल में भी हम यहां पर ओके यह याद रहे कि यह न admin से पहले आना चाहिए that should be that should come from admin क्यों रही बताता हूं जैसे यह पाथ जो है admin पाथ रहेगा न admin.docs कर लेते हैं इसको comma include jango.contrib .admin .docs .urls ओके तो मैं क्यों कह रहा हूं कि यह जो line है यह इस वाली line से पहले आनी चाहिए क्योंकि suppose अगर आप इस वाली line को admin के admin के नीचे रखते हैं तो यही पर अटक जाएगा जब आप admin.docs करोए है तो हम इसको middleware भी यहां पर देंगे इस middleware का नाम है अटक जाएगा xview middleware ठीक है तो xview middleware जो है हम यहां पर यूस करेंगे django.conti.admin.docs dot middleware dot xview middle middle middleware ok guys now everything is set up अब check करते हैं जैसा कि मैंने आपको पहले बताए कि एक staff user होना चाहिए तो staff user को छोड़ कि मैं एक super user ही बना लेता हूँ create super user root root ok हमें दिखाता हूँ कि documentation कैसे बन जाता है localhost state 00 admin ok test.dev मैंने डाला हूआ है वहाँ पर div test.in root admin docs पर जाता है अब यहाँ पर पूरा documentation आपके सामने है और हाँ जो मैं sites की बात कर रहा था कि क्या क्या होती तो अभी देखो example.com जो है इन्होंने मतलब already jango ने बनाई हुए जब आप site id करते हो जिसका id है one यह देखिए url में देखिए site one ठीक है और यह example.com का domain name है इसका ठीक है अब हम documentation की बात करें मॉडल्स में हमारे पास क्या गया है एक मेरा first app का article है बाकी यह जो जैंगो प्रवाइड गराता है administration के लिए log entry permission group site content type session and this is article इस article के बारे में for teaching purpose only यह मैंने जब यह इस तरह documentation बना देता है जिस तरह आप यहाँ पर जिससे मैंने यह documented किया हुआ for teaching purpose only तो यह यहाँ पर भी इसने for teaching purpose only दिखा रहा हुँ इसके fields दिखा रहा type दिखा रहा description दिखा रहा है ठीक है all related यह site.all जो इसका column है ठीक है यह site object से related है यह बता रहा है जो की एक relation key है ठीक है तो यहाँ पर हम आ जाते हैं यह इस तरह दिखा रहा log entry ठीक है और views views का documentation देखते हैं views views हमारे पास views एक views है admin को छोड़के first वाला यह है views इसमें हमने कोई documentation लिखा नहीं है अगर मैं इसको documented करता हूँ तो वह वहाँ पर भी reflect होंगे changes और आप यह पर देखेंगे यह बता रहा है for fetching article according to domain और site और यहां बहुत सारे चीज़ शो कर सकते हैं जैसे कि हम template के बारे हम बता सकते हैं ठीक है गाइस ओके इसके लिए भी आपको अगर इससे ज्यादा brief में जाना है तो आप जैंगो documentation पर सकते हैं जिसका link में description में दे दूँगा for now I think I am done ओके बाय गाइस thank you very much